सभी को मेरा नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel comewithnature में। आज बात करेंगे इस सुंदर सी बेल के बारे में जिसका नाम है cypres vine. इस वाइन को बीज से उगाया जाता है। मैंने तो खैर बीज से ही उगाया है, कटिंग से उगाया नहीं है, क्योंकि इसकी जो वाइन होती है वो बहुत ही नाजुक होती है। और ये इसके बीज होते हैं ब्लैक कलर के, और ये देखिए आप इस तरह के बीज होते हैं। और इनको लगाना बहुत ही आसान है, आप वेल ड्रेन सॉइल में लगा दीजिए। जैसे ही मई या जून के महीने में इसका राइट टाइम होता है लगाने का। और इस पर जो पिंक कलर के फ्लावर आते हैं, इसमें रेड और एक वाइट कलर भी होता है। मेरे पास अभी पिंक कलर में ही फूल आए हुए हैं। बहुत ही सुंदर वाइन है ये। इसे Morning glory की एक वैरायटी बोला जाता है, तो इसे स्टार वाइन भी बोलते हैं और Star glory भी कहा जाता है। Ganesh Bel भी इसी को बोलते हैं। और इसके पत्ते तो इतने सुंदर लगते हैं बहुत ही ज़्यादा। अगर फ्लावर भी नहीं आते ना तो भी इस पर देखो कितनी सुंदर इसका फोलिएज है। और जो ये छोटे छोटे क्यूट से फ्लावर हैं बिल्कुल स्टार की शेप में, ये तो इसकी खूबसूरती को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। और पत्तियों से दिख रहे हो आप इसकी कितनी सुंदरता आ रही है इसमें। Cypres vine को हम वेल ड्रेन सॉइल में लगाएंगे। और जैसे कि मैंने बताया, जैसे मई या जून के महीने में, मैंने इसे जून में लगाया था और अभी जैसे लगभग दो डेढ़ से दो महीने में इस पे फ्लावर आने स्टार्ट हो जाते हैं। और ये जैसे है ना, इसके ऊपर वाला पोर्शन जो होता है, इस पे आप किसी भी चीज़ का सपोर्ट दे दो, कोई भी जैसे धागे का या लकड़ी का ट्रेलिस वगैरह बनाते हैं ना, तो उस तरह से भी बहुत अच्छी लगती है। तो ये मैंने जैसे एक धागे से सपोर्ट दे रखा है और ये इसके लिपट लिपट के चारों तरफ ऐसे चढ़ जाती है। ये दो सीड्स मैंने लगाए थे इसके। और यहाँ पे मैंने एक Morning glory है मेरी और दो सीड मेरे cypres vine के हैं। ये बहुत ही अच्छी, इसका देखो ये जो ट्रंक एरिया ये कितना अच्छा बन गया है। और यहाँ पे भी मैंने स्टार्टिंग में जैसे पतले से धागे से ही इसको सपोर्ट दी थी और बाद में मैंने उसको निकाल दिया था। ये आपस में ये एक दूसरे से गुथ गुथ के और ऊपर की तरफ चली गई। और जैसे कि ये गेट के ऊपर तो ये हमारी जो Morning glory है ये फैली हुई है पूरी तरह से, और इसका वीडियो मैंने डाल ही रखा है। इसके बारे में आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी है तो वो वीडियो देख लीजिए आप। और ये इसके नीचे से निकलते हुए और ऊपर छत की तरफ ये हमारी cypres vine चढ़ गई है इस तरह से, और बहुत अच्छी लगती है ये जब सामने से देखते हैं तो। यहाँ तक कि ऊपर दूसरी वाली छत पे भी इसकी जो ऊपर वाली ग्रोथ जो हो रही है ना वो वहाँ पे चढ़ गई है। तो इसकी ग्रोथ बहुत फास्ट होती है। जैसे कि अभी बारिश का टाइम है ना, तो बारिश के टाइम में तो इतनी बढ़ जाती है ये बहुत ही ज़्यादा। और अगर आपने पोट में लगा के ट्रेलिस बना रखा है ना तो बहुत ही अच्छा लगता है इसका, क्योंकि ये पूरे उसको कवर कर लेती है। और इसके छोटे छोटे फ्लावर आते हैं ना, ये क्यूट से बहुत अच्छे लगते हैं।
ये वैसे तो गर्मियों की बेल है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा ठंड नहीं हो रही होती है आपके एरिए में तो ये सर्दी में भी चली जाती है। मैंने लास्ट टाइम सर्दी में पॉट में लगा रखी थी और जब बहुत ज़्यादा ठंड हुई तभी ये प्लांट मरने की कंडीशन में गया था। बाकी अगर धूप में रखे रहे हो आप सर्दी में तो ये वहाँ पे भी अच्छी फ्लावरिंग करके और अच्छी से चल जाएगा। और इसे जितनी अच्छी धूप मिलेगी, जैसे एक बजे तक की अगर धूप मिल रही है आप इसको, तो ये बहुत अच्छे से ग्रो करता है। मेरे यहाँ पे एक बजे तक धूप आती है तो उस वजह से देखो ये कितनी अच्छी फैल रही है। और अगर इसमें ज़्यादा फ्लावरिंग चाहिए तो इसमें आप महीने में खाद डाल दो, बाकी इसे खाद की इतनी ज़रूरत है नहीं। और इसमें जैसे ये सीड पॉड बनने शुरू हो गए हैं तो अभी स्टार्टिंग में आपको सीड पॉड नहीं बनने देना है। जैसे वो वाला एरिया मेरे हाथ नहीं आ रहा, थोड़ा दूर है, और जैसे ये पास में है ना तो ये ये मैं पिंच कर दूंगी जब, तो ये आप हर प्लांट पे अप्लाई कर सकते हो। तो स्टार्टिंग में इस तरह से कली बनती है इस पर और फिर उसके बाद ये फ्लावर में कन्वर्ट होती है। जैसे कि मैं दिखाऊं, फिर ये फ्लावर बनता है इसका ये, और फ्लावर बनने के बाद ये फिर जैसे एक या दो दिन के लिए फ्लावर होता है, फिर उसके बाद ये सीड पॉड में इस तरह से कन्वर्ट हो जाती है। और इसमें लगभग किसी में तीन किसी में चार ऐसे सीड होते हैं, तो चौकोर टाइप में इस तरह से होता है। तो मुझे लग रहा है इसमें चार सीड होंगे। तो ये जैसे अभी तो कच्चा है, अभी पका नहीं है, मैं आपको दिखा रही हूँ वैसे। और वैसे भी मैं पिंच करती रहती हूँ यहाँ पे, जो इस जो पोर्शन मेरे हाथ आ जाता है ना वो वाला, तो ये जो वाला सीड है इसमें देखो ये अभी तो इसमें वाइट कलर के हैं ये, जब ये पक जाएंगे तो ब्लैक कलर के हो जाएंगे, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में दिखाए थे ना इसके सीड, उस टे, उस टाइप में पक्के बन के तैयार हो जाएंगे। तो उनको हम नेक्स्ट सीजन में फिर उगा लेंगे। फरवरी के बाद आप इसको कभी भी लगा सकते हो, फरवरी से और जुलाई के बीच में आप कभी भी लगा लो इसको, जो भी आपका टाइम लगे। तो उसी पूरी गर्मियों में इस पर बहुत अच्छा देखो फोलिएज और बहुत ही अच्छी ग्रोथ पे आता है ये। जब बारिश का टाइम होता है ना तब तो इसकी ज़बरदस्त ग्रोथ होती है। जैसे कि ये देखो मैंने एक हफ्ते पहले ये बिल्कुल यहाँ यहाँ तक पहुँची थी, यहाँ तक ये वाला एरिया था ना यहाँ तक, और इसके बाद एक हफ्ते में इसकी ग्रोथ इतनी हो गई कि ऊपर वाली छत पे चढ़ने के लिए देखो कहाँ तक पहुँच गई है। बात करें इसकी वाटरिंग की, तो इसे ना तो ज़्यादा पानी पसंद है और ना ही कम, बल्कि मैं तो कहूँगी कि अगर कम पानी दे रहे हो तो भी चल जाएगा, लेकिन अगर ज़्यादा दे दिया तो इसे रूट, जो इसकी रूट्स होती है वो डैमेज हो सकती है, क्योंकि बहुत ही नाजुक प्लांट है और इसकी जो रूट्स होती है वो भी बहुत ही नाजुक होती हैं। तो इसे पानी बहुत ज़्यादा मतलब यूँ है कि मॉइस्चर बना रहे पानी में, बाकी इतना भी नहीं कि, कि उसमें बहुत सारा पानी डाल रखे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है, नहीं तो फिर या तो इसकी लीव्स हैं वो येलो होके गिरने लगेंगी और प्लांट मर भी सकता है। तो पानी का इसमें ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा भी नहीं देना है। और जब लगे ऊपर की जो सोइल है वो लगे कि हाँ थोड़ा इसमें सूखने लगी है, तब इसमें पानी दे दीजिए। हल्की हल्की मॉइस्चर बना रहे हैं ना मिट्टी में इस तरह से।
और इससे सीड्स बनेंगे वो हम कलेक्ट कर लेंगे, हमें अक्टूबर नवंबर में इसके सीड्स कलेक्ट कर लेंगे। इससे पहले हम उनको पिंच करते रहेंगे। और ये देखो Morning glory के कितने ज़बरदस्त फूल आए हुए हैं। तो ये थी हमारी cypres vine की केयर के बारे में एक छोटी सी वीडियो। अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और इसके बारे में कुछ पूछना हो तो कमेंट कीजिए। Thank you.